MultiKitchenPune में आज संडे का दिन है तो सोचा क्यों न बनाई जाए पूना की स्पेशल पारंपरिक रॉयल चावल की खीर। रात के खाने में बना रही हूँ तो सोचा आपको भी दिखाऊँ। ये खीर बनती है चावल से, दूध पानी से, और इसमें मेन इंग्रेडिएंट है। आगे आप देखिए वीडियो में जो मेन इंग्रेडिएंट है मैं डालने वाली हूँ। ये बहुत ही स्पेशल खीर है, रॉयल खीर है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। जो MultiKitchenPune चैनल को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल को क्लिक कीजिए, वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो पूरा देखिए, कमेंट ज़रूर लिखिए रेसिपी ट्राई करने के बाद, और शेयर करना मत भूलिए। और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है वो सब्सक्राइब ना कीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं खीर बनाने के लिए। इसके लिए मैंने चावल लिए हैं। ये चावल बासमती दुबार है दिल्ली राइस के। मैंने आधी कटोरी चावल ली है, उसी कटोरी से एक कप पानी में इस चावल को आधे घंटे पहले मैंने भिगोया है। अभी हम इसे मिक्सर पर क्रश में ग्राइंड कर लेंगे। इस दूध लिया है, पानी लिया है, पानी को उबाला है, दूध को भी उबाल के लिया है। अभी हम इस चावल को मिक्सी पर ग्राइंड करेंगे और इसी का जो पानी है, मैंने चावल को धोकर भिगोया है, और फिर ये पानी भी अगर हम डालेंगे खीर में तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है, क्योंकि चावल का स्वाद इसमें आता है, इसलिए पानी भी मैं साइड में रखूँगी। अभी हम पैन में एक टीस्पून जो खाने का चम्मच होता है उसी चम्मच में से मैंने घी लिया है। अभी हम इस मिश्रण को जो हमने मिक्सर पर है चावल को पानी के साथ ग्राइंड करना है। इसी को एक मिनट के लिए हम Stir करेंगे, एक मिनट के लिए हिलाएंगे पैन में, और फिर तुरंत ही हम इसमें बिल्कुल गुठलियाँ नहीं बे हमने इसी में गुठलियाँ अगर बने तो आगे मैंने ट्रिक भी बताई है आपको गुठलियाँ कैसे हमने डिज़ोल्व करने हैं। तो अभी हम इसी में ये एक मिनट हम जब इसे फ्राई करेंगे, मिलाएंगे, तो इसी में हम दूध ऐड करेंगे तुरंत ही। जो दूध हमने ढाई Glass दूध लिया है, पानी भी मैंने ढाई Glass यूज़ किया है। दूध को जब दूध गर्म होगा तभी हमने मिला के लेना है। इसे अच्छी तरह हमने हिलाना है घी में। अभी हम इसी में जैसे मैंने कहा था दूध मिला लेंगे, दूध मिला लेंगे। जो ढाई Glass दूध लिया है और ढाई Glass ही मैंने गरम पानी लिया है, ये भी ऐड करेंगे।
अच्छी तरह इसे मिलाना है कंटिन्यूसली। ये खीर जब हम बनाते हैं बहुत ही प्यार से ये पूरा इसे स्टर करते रहना है। और ये खीर इतनी प्यारी है, कम समय में बनती है, समय भी बहुत कम लगता है, चीज़ें भी बहुत कम है। बस एक चम्मच घी में ये सारी खीर बन जाती है, लेकिन बहुत रॉयल खीर है। आप ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो देखिए ये खीर अभी कैसे क्रश दिख रहे हैं चावल के। अभी मैं आपको ट्रिक बता रही हूँ, अगर आपके इसमें खीर में गुठलियाँ बन जाए तो स्पून से इसे लेकर इसे डिज़ोल्व करना है, गुठलियों को फोड़ना है हमने और इसी में मिक्स करना है ताकि हमारे खीर में गुठलियाँ ना बने। अभी हम इसी में खोया ऐड करेंगे। खोए को मैंने मिल्क के साथ मिक्सर पर ग्राइंड कर लिया है। अभी हम इसे मिला लेंगे अच्छी तरह। खोया डालने के बाद अच्छी तरह मिलाना है हमने खोया के मिश्रण को। इसके साथ ही चॉप काजू है ये मिला लेंगे, चॉप बादाम है ये भी मिलाएंगे। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है, जैसे मैंने कहा था आपको कि पूना की चावल की जो खीर बनती है, ये खीर बहुत ही रॉयल है। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है ये है सूखा नारियल, जो मैंने ग्रेट कर लिया है, ये इसमें मिला लेंगे हम सूखा नारियल। ये पूरी तरह मिलाना है। कितना अच्छा लग रहा है सूखा नारियल। ये जब खाने में मुंह में आता है तो इतना स्वाद लगता है सूखा नारियल का। अभी हम इसी में जिस कटोरी से मैंने चावल लिया था उसी कटोरी से मैंने थ्री फोर्थ कप पौन कप चीनी ली है, चीनी भी ऐड करेंगे। अभी हम इसे कंटिन्यूसली स्टर करेंगे। इसी के साथ खाने के चम्मच से ही मैंने Ilaichee Powder ली है, वो भी मिला लेंगे। Ilaichee Powder से बहुत ही स्वाद आता है। अभी हम इसे कंटिन्यूसली स्टर करेंगे और स्टर करने के बाद इसे सिम फ्लेम पर हमने पकाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। बीच-बीच में हमने इसे ध्यान देना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने, हमारी खीर अच्छी बने। ये खीर करीब करीब पाँच लोगों के लिए काफ़ी हो जाती है। तैयार है हमारी खीर। दस मिनट बिल्कुल हमने इसे दस से पंद्रह मिनट स्टर कंटिन्यूसली किया है और पकाया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। चावल के क्रश भी दिख रहे हैं, काजू बादाम ये भी दिख रहे हैं। अभी हम इसे सर्विंग बॉल में serve करेंगे।
बहुत ही गाढ़ी कंसिस्टेंसी आई है इसी में। ये गरम गरम ही खाने के लिए अच्छी लगती है, इसलिए मैंने कहा ठंडी के दिनों में ये चावल की खीर डिनर के लिए संडे स्पेशल पूना की पारंपरिक रॉयल खीर तैयार है। इसे गार्निश काजू और बादाम से करेंगे और मैंने इसे और गार्निश किया है गुलाब की गुलाब की पंखुड़ियाँ और केसर से। ये ऑप्शनल है गुलाब की पंखुड़ियाँ और केसर। अवेलेबल है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं, लेकिन काजू बादाम से ही ये बहुत सुंदर दिखती है। तो देखिए कितनी सुंदर, कितनी प्यारी, टेस्टी, टेम्पटिंग ऐसी खीर बनी है। MultiKitchenPune special, पूना की स्पेशल पारंपरिक रॉयल खीर तैयार है आप सभी के लिए। ज़रूर ज़रूर आप ट्राई कीजिए, क्योंकि ये खीर खाने से सभी सभी घर वाले खुश हो जाएंगे। तो लीजिए पूना की पारंपरिक रॉयल खीर।